Hello everyone, this is Anshu and welcome to revision classes. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं sex determination in honey bee, मतलब मधुमक्खियों में लिंग का निर्धारण कैसे होता है, इसको हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में। इसके पहले हमने sex determination इन ह्यूमन को कंप्लीट कर लिया है और ये उसी का एक दूसरा पार्ट है। तो चलिए समझते हैं कैसे होता है मधुमक्खियों में लिंग का निर्धारण। तो सबसे पहले ये समझने के लिए हमें जानना होगा कि मधुमक्खियाँ कितने तरीके की होती हैं। तो जब हम honey bee की बात करते हैं तो honey bee mainly three types की होती हैं, जिसमें एक तो मेल होता है, मेल को हम ड्रोन बोलते हैं, और दो फीमेल होती हैं, जिसमें एक फीमेल को बोला जाता है वर्कर बी, क्योंकि इसका काम होता है कि वो नेक्टर को कलेक्ट करेगी, फ्लावर पे बैठेगी, फ्लावर पे बैठ के वो नेक्टर को सक करती है और उसको लाकर वो उसी से शहद बनाने का काम करती है। और दूसरी होती हैं जिसको हम बोलते हैं क्वीन बी, वो जो पूरा मधुमक्खी का छत्ता है उसकी वो क्वीन होती है। तो ये दोनों हमने देखा कि ये दोनों क्या हैं, फीमेल हैं, और इस पूरे छत्ते में जो मधुमक्खी का है उसमें एक मेल है जिसको कि ड्रोन बोला गया है। अब यहाँ पे हमें ये भी जानना ज़रूरी है कि कौन हेप्लॉयड होता है, कौन डिप्लॉयड होता है, मतलब किसमें टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम पूरे प्रेजेंट होते हैं और किसमें एक सेट पूरा कम होता है। तो चलिए इसको भी समझ लेते हैं यहीं पे। तो honey bee में जो मेल है, इस मेल का अगर हम क्रोमोसोम देखें तो मेल में एक सेट पूरा कम होता है फीमेल से। तो आप यहीं पे समझ सकते हो। तो अगर फीमेल हमारी डिप्लॉयड है तो मेल कैसा होता है, मेल हैप्लॉयड होता है और इसमें क्रोमोसोम नंबर पूरा एक सेट कम होता है फीमेल से। यहाँ पे अगर हम फीमेल को देखें तो मधुमक्खी में फीमेल अपनी डिप्लॉयड होती है और ये डिप्लॉयड है तो इसमें क्रोमोसोम नंबर पूरा टू एन पाए जाते हैं। अब हमने देखा है ऊपर की फीमेल मधुमक्खियों में दो तरीके की है, एक तो वर्कर बी जो नेक्टर को कलेक्ट करके शहद बना रही है और दूसरा क्वीन है। तो ये दोनों ही डिप्लॉयड डिप्लॉयड हैं, मगर क्या ऐसा डिफरेंस है जो इनको अलग करता है कि कुछ वर्कर हो जाती हैं और कुछ क्वीन हो जाती हैं। तो इसको भी हम आसानी से समझ सकते हैं कि वर्कर का काम होता है यहाँ पे नेक्टर को कलेक्ट करना, शहद बनाना, मगर इस पूरे छत्ते में इकलौती क्वीन ही ऐसी है जिसके पास ये एबिलिटी होती है कि वो रिप्रोडक्शन कर सकती है और अपने जनरेशन को आगे बढ़ा सकती है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि इस पूरे छत्ते में जो मधुमक्खी का पूरा छत्ता है, सिर्फ क्वीन ही है जो कि फर्टाइल होती है या फिर ये रिप्रोडक्शन कर सकती है। वर्कर या फिर ड्रोन, दोनों की अगर बात किया जाए तो अभी ड्रोन हटा देते हैं। वर्कर जो है वो एस्टेराइल होता है, मतलब कि वो कभी भी प्रेग्नेंट नहीं हो सकती या वो कभी भी छत्ते में मधुमक्खियों का जनन नहीं करा सकती है। अब हम बात कर लेते हैं कि एन और टू एन जो हमने लिखा है उसमें क्रोमोसोम नंबर है कितने। तो देखो टू एन वाले को पहले समझते हैं कि ये जो फीमेल मधुमक्खी है वो टू एन है, मतलब कि कहीं ना कहीं वो किसी मेल और फीमेल पेरेंट्स के मिलने के बाद इसका जन्म हुआ है। एन और एन दो मिले हैं तब जाके टू एन बना है।
तो ये जो प्रोसेस है उसमें आधा क्रोमोसोम उसको मेल मधुमक्खी और आधा फीमेल से मिला है, तब जाके ये डिप्लॉयड बनी होगी। तो यहाँ total chromosome number two N में हमको बत्तीस दिखाई देते हैं। तो हम यहाँ ये समझेंगे कि मधुमक्खी जो फीमेल होती हैं उनमें गुणसूत्रों की संख्या या फिर क्रोमोसोम नंबर टोटल थर्टी टू होता है, जबकि जो मेल मधुमक्खी या honey bee हैं वो इसके जस्ट हाफ हो जाते हैं। तो यहाँ पे गुणसूत्र या क्रोमोसोम का नंबर कितना हो जाता है, सिक्सटीन हो जाता है। अब अभी यहाँ तक हमने समझ लिया है कि मधुमक्खियों में टाइप कितने हैं और टाइप के अलावा यहाँ पे मधुमक्खी जो है उसमें क्या क्रोमोसोम नंबर है या ये सारी की सारी चीज़ें कितनी हैं उसमें। अब हम रिप्रोडक्शन के प्रोसेस को समझेंगे। तो ध्यान दो, ये जस्ट एक स्टोरी है, स्टोरी के थ्रू ही हम समझेंगे। मान लो ये पूरा एक मधुमक्खी का छत्ता है, इस पूरे छत्ते में तीन तरीके की मधुमक्खियां रह रही हैं। एक है जिसको हम डी से ड्रोन दिखा रहे हैं, एक वर्कर है और बीच में अपनी बड़ी सी क्वीन रह रही है। तीन तरीके की मधुमक्खियां हैं और इन छत्ते में हमें ये भी पता है कि सिर्फ एक क्वीन ही ऐसी है फीमेल में जो कि क्या हो सकती है कि वो आगे, अ, रिप्रोडक्शन कर सकती है। अब जब ये क्वीन रिप्रोडक्शन कर सकती है तो क्या ये पूरे लाइफ भर, पूरे लाइफ टाइम रिप्रोडक्शन करेगी या कोई एक निश्चित सीमा या लिमिट लगाया गया है कि वो एक ही बार रिप्रोडक्शन कर सकती है। तो यहाँ हमें याद रखना है कि क्वीन जो है वो रिप्रोडक्शन के लिए जो मेटिंग होता है वो सिर्फ एक ही बार करती है, और जब ये मैच्योर क्वीन मेटिंग इसको करना होता है तो अपने छत्ते से बाहर निकलती है। समझो कि ये क्वीन है अपनी एक मधुमक्खी, तो ये छत्ते से बाहर निकल के जाती है और अपने लाइफ का सबसे ऊंचा जो होता है ना कि एक ऊंची फ्लाइट या उड़ा-, उड़ान भरती है, छत्ते से बाहर ये सबसे ऊंचे उड़ के जाएगी। अब इसके पीछे ये जितने भी ड्रोन हैं, ये जितने भी ड्रोन हैं सारे के सारे उड़ के इसके पीछे जाते हैं, पूरे छत्ते के जितने भी ड्रोन हैं सब। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो भी ड्रोन सबसे पहली बार मधुमक्खी के पास पहुँच जाएगा उससे ये मधुमक्खी क्या हो जाएगी, उसकी समझो शादी हो जाती है। और शादी होने के बाद ये मधुमक्खी इस ड्रोन का जो स्पर्म है वो इसके पास चला आता है। समझिए कि ये इसका एग है यहाँ पे और यहाँ इसका स्पर्म आ जाएगा। आफ्टर मैटिंग ये जो फीमेल honey bee है इस मेल को हटा देती है। अब ये समझो कि यहाँ पे मेटिंग के बाद ही ये जो मेल था वो क्या हो जाएगा, मर जाएगा, ये डाई कर गया, ये मर गया है। इसके बाद जिसने मेट किया वो तो मर गया है, बाकी जितने भी ड्रोन इसके पीछे पीछे उड़े थे, जब वे ये देखते हैं कि चलो रानी की शादी तो किसी और से हो गई, अब हमें अपने छत्ते में वापस जाना है, तो जब ये छत्ते में वापस जाते हैं तो जो वर्कर बी हैं वो इन्हें एंट्री नहीं देती हैं। एंड that is why ये जो बाकी के ड्रोन या मेल मधुमक्खी थे वो सारे के सारे छत्ते के बाहर ऐसे ही हमें घूमते हुए दिखाई देते हैं और बिना खाना के ये वहीं पे मर जाते हैं। आफ्टर सम डेज उनको खाना नहीं मिलता है, that is why वो मर जाते हैं। अब हम यहाँ देखते हैं कि मधुमक्खी ने जो कि आफ्टर मेटिंग स्पर्म अपना, इसमें स्पर्म जो है वो इसके बॉडी के अंदर इंटर कर गया है। अब ये मधुमक्खी छत्ते पे आएगी, यहाँ पे हम देखेंगे कि ये जो क्वीन थी उसके पास कितना क्रोमोसोम नंबर होता है, थर्टी टू।
और यहाँ पे जिस ड्रोन से उसने शादी किया है, इस ड्रोन के पास क्रोमोसोम नंबर कितना होगा? 16 होगा। अब आफ्टर मेटिंग ये क्या करेगी, अब ये बनाएगी एग। मेटिंग के पहले, सॉरी, मेटिंग के पहले ये क्या होती है, ओव्यूलेट करती है। और मियोसिस के बाद, मियोसिस का मतलब होता है समसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन के बाद ये युग्मक बनाएगी, गैमीट बनाएगी, जिसमें कि 16 16 गैमीट बनेंगे इसके। क्योंकि ड्रोन हमारा पहले से ही हैप्लॉयड है तो ये मियोसिस नहीं कर सकता है, एंड that is why ये समसूत्री विभाजन के बाद बनाता है गैमीट। और समसूत्री विभाजन में हमें पता है कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो हैं वो हाफ नहीं होते, तो इसने 16 ही गैमीट बना लिया, तो ये अपने गैमीट बन गए। अब देखो ये मधुमक्खी जब गैमीट बना ली थी उसी वक्त इसने क्या किया, शादी के लिए ये छत्ते से बाहर उड़ के गई और ड्रोन से आफ्टर मैरिज उसने उसका स्पर्म लिया, और इस स्पर्म को जब ये अपने एग से मिलाएगी तो टोटल नंबर 32 हो गए, और यहाँ पे उसने रिप्रोडक्शन के बाद फीमेल मधुमक्खी फिर से बना ली। कैसे पता चला कि ये फीमेल मधुमक्खी होगी? क्योंकि हमने यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर देखा कि यहाँ 32 क्रोमोसोम हैं और हमें पता है कि डिप्लॉयड हमेशा फीमेल ही होती हैं। That is why after mating जब क्वीन का एग ड्रोन के स्पर्म से मिलेगा तो ये रिप्रोडक्शन जो होगा इससे फीमेल मधुमक्खियाँ ही उत्पन्न होंगी। अब कभी-कभी क्या होता है कि ये मधुमक्खी जो है वो फर्टिलाइजेशन नहीं कर पाती ड्रोन से। क्यों नहीं कर पाती? क्योंकि मधुमक्खी अपने लाइफ टाइम में एक ही बार मेट करेगी और एक ही बार ड्रोन का वो स्पर्म अपने बॉडी में इंजेक्ट करा सकती है। तो इसके बाद से पूरी लाइफ वो सिर्फ अपना जो अनफर्टिलाइज्ड एग है, मान लो इसको हमने बोल दिया कि अनफर्टिलाइज्ड एग, ये फर्टिलाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं किया है, और इससे वो क्या करेगी कि डायरेक्ट वो मधुमक्खियाँ बनाना शुरू कर देगी। तो जो भी मधुमक्खियाँ बिना फर्टिलाइजेशन के होती हैं वो सारी की सारी अब क्रोमोसोम नंबर कितना रखेंगी, 16 ही रखेंगी। और ऐसे मधुमक्खियों को जिनमें कि बिना फर्टिलाइजेशन के जिनका निर्माण हुआ है उसको हम बोलते हैं कि वो सारे के सारे मेल मधुमक्खी या फिर ड्रोन बनते हैं। तो यहाँ हमने देखा कि कैसे ड्रोन बनते हैं और कैसे हमारे वर्कर और honey bee बनते हैं, क्वीन बी बनते हैं। तो यहाँ ये जो प्रोसेस है जहाँ पे एक क्वीन बी बिना फर्टिलाइजेशन के अपनी एक ड्रोन बना रही है, अपने मेल जो संतान है उनको उत्पन्न कर रही है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं पार्थिनोजेनेसिस। पार्थिनोजेनेसिस या फिर हिंदी में आप इसको अनिषेक जनन बोलते हो, जिसमें कि बिना फर्टिलाइजेशन के ही संतान उत्पन्न हो जाती है। तो यहाँ तक हमने समझ लिया कि मधुमक्खियों में लिंग का जो निर्धारण है वो कैसे होता है। इससे दो बातें आपके दिमाग में बैठ गई होंगी। एक तो ये कि मधुमक्खियों में पार्थिनोजेनेसिस भी होता है, मतलब कि अनिषेक जनन, जिसके थ्रू मधुमक्खियाँ मेल संतान या फिर ड्रोन बनाती हैं।
दूसरा आपने ये सीखा कि मधुमक्खियों का जो लिंग निर्धारण है वो कभी भी गुणसूत्रों के प्रकार पे निर्भर नहीं करता। जैसे कि हमने ह्यूमन में देखा था या पक्षियों में देखा था कि उसमें एक्स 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 वाई या Z W Z Z type का रिप्रोडक्शन होता है। मधुमक्खियों में ये सारा का सारा जो लिंग का निर्धारण या सेक्स का डिटर्मिनेशन है वो नंबर ऑफ क्रोमोसोम पे डिपेंड करता है। जो डिप्लॉयड है वो फीमेल हो जाती है, जो हैप्लॉयड है या फिर जिसमें आधा क्रोमोसोम है वो क्या हो जाएगा, मेल हो जाएगा। अब इस फीमेल में भी जो 32 क्रोमोसोम आया है ना, जैसे मान लो फीमेल हमारी बनी है, 32 क्रोमोसोम वाली जितनी भी आई वो सारी की सारी फीमेल बना दी हैं। तो यहाँ पे भी ये जो फीमेल है वो हमें पता है कि कुछ क्वीन बनेंगी और कुछ क्या, कुछ क्या बनेंगी, कुछ वर्कर बनेंगी। अब ये बनना किस पे डिपेंड करता है, तो ये डिपेंड करता है कि उस छत्ते में जो खाना है या फिर जो फूड है वो फूड कौन कैसा, मतलब किसको कैसा फूड मिल रहा है। क्वीन हमेशा रॉयल जेली पे फीड करती है, मतलब जो छत्ते का सबसे बेस्ट खाना होगा उसको रॉयल जेली आप बोल सकते हो, वो जो खाएगा वो क्वीन बनेगा। और जो वर्कर होते हैं वो पूरे के पूरे जो honey bee नेक्टर लाती हैं उस पर फीड करते हैं। नेक्टर का मतलब मकरंद होता है, फलों का जो जूस होता है उसको समझ जाओ, उसी को नेक्टर बोलते हैं। तो क्वीन जब तक वो अपने आप को एलिजिबल समझती है कि मैं इस पूरे मधुमक्खियों के साम्राज्य को अभी भी शासन इस पर कर सकती हूँ, तब तक ये क्वीन एक एंटी क्वीन सब्सटेंस या केमिकल सेक्रीट करती रहती है छत्ते में चारों तरफ। और ये एंटी क्वीन जो सब्सटेंस या केमिकल है वो हर एक वर्कर को रोकता है कि वो कभी भी क्वीन के जैसा बिहेव या क्वीन के जैसा वो नहीं बन सकती है। तो हमने ये सीख लिया कि ये जो फीमेल थी उसमें क्वीन और वर्कर का बनना कैसे होता है। जो क्वीन है एंटी क्वीन सब्सटेंस छिड़केगी जिससे वर्कर कभी भी क्वीन नहीं बन पाएंगी, और क्यों-, क्योंकि ये रॉयल जेली पे फीड नहीं करती हैं और एंटी क्वीन सब्सटेंस इनके ऊपर वर्क कर रहा है, दैट इज़ वाई ये हमेशा कैसी होती हैं, स्टेराइल होती हैं, बंध्य प्रकार की होंगी, कभी भी ये रिप्रोडक्शन नहीं कर पाएंगी। और क्वीन जो है वो अकेली उस छत्ते में ऐसी रहेगी जो कि क्या कर लेगी, रिप्रोडक्शन कर लेगी, और रिप्रोडक्शन करती है, दैट इज़ वाई इसका नाम हमने क्वीन भी रखा है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस था मधुमक्खियों में लिंग निर्धारण का कि कितने तरीके की मधुमक्खियां हैं, उनका निर्माण कैसे हुआ है और क्या-क्या ऐसे मतलब प्रोसेसेस हैं जिसके थ्रू ड्रोन, वर्कर और क्वीन का जन्म होता है। So that's all for today. Thank you and have a good day.